वाले किधर है, वो किधर बैठे हैं? मैंने मुझे बस एक बार उनसे वाह वाह करवानी है, बस मैं धन्य हो जाऊंगा। बैठे किधर है वो, एक बार हाथ ऊपर करना। गए शायद, निकल गए। तुम अपनी शादी में बुलाना, मैं आऊंगा जरूर। एक बार उनसे बस उनसे वाह वाह करवानी है। एक भारतीय संस्कृति आज भी जिंदा है। कल्हण के काव्य में, शंकर के मठ में, राम के अस्त्र में, परशुराम के शस्त्र में, सावित्री सीता में, पद्मिनी की चिता में, कृष्ण की गीता में, अर्जुन की वीरता में, युधिष्ठिर की धीरता में, कर्ण के कवच के दान में, दादीजी के अस्थि दान में, राणा प्रताप के स्वाभिमान में, हल्दी घाटी के युद्ध में, महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध में, वैकुंठ की वेतरणी में और देशनोक की माँ करनी में। वो किधर गए? तुम अपनी शादी में बुलाना, मैं आऊंगा जरूर। मिला, मुझे पता है आपको ना मोटिवेशन से कोई मतलब है, बादशाह बने बैठे हैं, नृत्य पेश किया जाए या तो नृत्य से मतलब है, वरना किसी मोटिवेशन देने के लिए किसी ने मोबाइल नहीं निकाल रखा था। और जैसे ही डांस आए, जैसे हम प्यादे भी वजीरों में गिने जाने लगे, ये दो तीन एक साथ चल रही है, सारी रिमिक्स हो रही है क्योंकि रटके आते हैं जैसे तैसे करके। हम प्यादे भी वजीरों में गिने जाने लगे, दर दर की ठोकरें खाने वाले फकीरों में गिने जाने लगे। जब से तुमने हम पर नजर डाली है, हम कांच के टुकड़े भी हीरो में गिने जाने लगे। तुम वो किधर गए? तुम अपनी शादी में बुलाना, मैं आऊंगा जरूर। एक निवाला ही सही मैं खाऊंगा जरूर। नौकरी लगने के बाद में ये क्या कह रहे हैं, वह एक बात आगे वालों ने माहौल अच्छा बना रखा है भाई, उनके भरोसे तो प्रोग्राम लंबा नहीं चल पाता। अब भी देख लो, एक बार बस वाई वाई कर दो। मिला वक्त तो तेरी जुल्फे सुलझाऊंगा। ये जो चांद चांद कह के तुझे जो सर पे चढ़ाते हैं, ये कोई और है तीसरी। वो तुम अपनी शादी में बुलाना, मैं आऊंगा जरूर। एक निवाला ही सही मैं खाऊंगा जरूर। उस दिन सबके सर पे सहरे देखूंगा, सारी रात रुक के तेरे फेरे देखूंगा। किधर है वो? मिला वक्त तो तेरी जुल्फे सुलझाऊंगा। गुरुजी वो नृत्य वाले वो एक डांसर लेके आए थे, किधर है वो यार? उनको डांस जरूर। तो वो है किधर, बैठे किधर है? एक बार भाई भाई कर दो, फिर मैं ज्यादा लंबा समय नहीं लूंगा। वो है कहां? यूं बड़ी देर से पैमाना लिए बैठा हूं, जो देखे वो समझे कि पिए बैठा हूं। जिंदगी भर के लिए रूठ कर जाने वाले, मैं अभी तक तेरी तस्वीर लिए बैठा हूं। तुम अपनी शादी में बुलाना, मैं आऊंगा जरूर। एक निवाला ही सही मैं खाऊंगा जरूर। उस दिन सबके सर पे सहरे देखूंगा, सारी रात रुक के सातों फेरे देखूंगा। मुझे तुम्हारी आंखों में शर्म देखनी है, वो आग जितनी गर्म है वो आग देखनी है। उस रात मैं आखिरी रात नाचूंगा, जिस रात मैं तुम्हारी बारात में नाचूंगा। कोई कहेगा कोई कहेगा रुखसती के वक्त आंखों में आंसू क्यों नहीं, मैं कहूंगा मेरे महबूब की शादी है, नाचू क्यों नहीं। मिला वक्त तो कितनी हो गई, 2-4 हो गई बस, फुल है। मोटिवेशन से आपको कोई मतलब नहीं है। 15 मिनट का ही तो बोला था, अब चलो तो फिर बड़ा हमें इतना मान सम्मान इज्जत देने के लिए कह रहे थे बीजी, कोई बीजी नहीं है भैया, एकदम ठाला बैठा एकदम बढ़िया। विजयपाल जी ने फोन किया, मैंने इतना ही कहा था कि देखो तेल का रुपया दे दियो, आ जाओ। मिला वक्त तो तेरे बस आगे वालों के भरोसे चल रहा है प्रोग्राम की, देखो मतलब
20 मिनट से पहले नहीं मानेंगे।
मिला। आ जाओ आ जाओ, आशु जी ने बुला हुई।
खून करना है तो निगाहों से कर, तलवार में क्या रखा है। खून करना है तो निगाहों से कर, तलवार में क्या रखा है। पढ़ाई करनी है तो मेरे यार से कर, मुझ में क्या रखा है।
वाह, उसकी निगाहें कत्लगाह थी, उसका गुनाह ये था वो बेगुनाह थी। वो एक मिटी हुई सी इबादत बनी रही, चेहरा खुली किताब था, सहनाइयां उसे भी बुलाती रही, मगर हर मोड़ पर दहेज की कुर्बान गाह थी। वो रूह सौंप देना चाहती थी उसे, पर उस आदमी की निगाहें सिर्फ उसके बदन पर। वाह, ये तो चांद चांद कह के तुझे सर पे चढ़ाते हैं, करो आओ।
वाह।
हमको आज के आशिकों के लिए हमको सहना ये जब्र आ जाता। थोड़ा सा थोड़ा जयपुर ने हमें बहुत मान सम्मान दिया है सच में। जयपुर के बच्चे प्रेम करते हैं तो प्रेम बहुत, नहीं नहीं नहीं, जयपुर में मैं आपको बताऊं, एक दिन वो टेक्निकल वाला वीडियो देख रहा था जिसमें 8-10 लाख व्यू थे, तो वो बोला गुरुजी आपके सबसे ज्यादा 8 लाख में से 2.5 लाख व्यू जयपुर के हैं। 2 नंबर पे उसमें जोधपुर था, बाद में यूपी की 2 सिटी थी। मैं कह रहा चूरू गढ़ के देखी, <laughs> वो 15-16 नाम दिखाते, उसमें चूरू कहीं नहीं। <laughs> अभी अभी जो प्रोग्राम चल रहा था उसमें एक बच्चे ने मेरे कान में आके पता है क्या कहा, मुझे अच्छा लगा। बोल गुरुजी थारो एक वीडियो कांटियो काटियो कौन सो, बोल थे यहाँ कहो नहीं कि पढ़ना रहा है ही को नहीं, मेरा 46 बढ़िया सिलेक्शन हो गया। <laughs> ये जो चांद चांद कह के तुझे सर पे चढ़ाते हैं, <laughs>
उजड़े हुए चमन को भी गुलाब बना रखा है, मैं तेरी हूं मुझे ये विश्वास दिला रखा है। उजड़े हुए चमन को भी गुलाब बना रखा है, मैं तेरी हूं मुझे ये विश्वास दिला रखा है। जब भी कोई पूछता है मेरे बारे में उसको मुझे दूर का रिश्तेदार बता रखा है।
ये जो चांद चांद कह के।
आयो, बस मैं तो ले जाऊं। ये जो चांद चांद कह के तुझे सर पे चढ़ाते हैं वो करो करो।
सब कुछ बचाया जाए तो अच्छा है, सब कुछ बताया जाए तो अच्छा है, कुछ भी ना छुपाया जाए तो अच्छा है। सब कुछ बताया जाए तो अच्छा है, कुछ भी ना छुपाया जाए तो अच्छा है। और अदालत सजी है उसके मोहल्ले में, एक गवाह मेरे घर से भी बुलाया जाए तो अच्छा है।
एक और।